अगर आपको गर्भावस्था के काल पे मीठा खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए है। आज मैं मीठापन के ऊपर बहुत सारी बातें करूंगी, साथ ही साथ किन महिलाओं को खाना चाहिए, किन महिलाओं को नहीं खाना चाहिए, अगर आपको खाने की इच्छा कर रही है या नहीं कर रही है, इससे क्या जेंडर का प्रिडिक्शन है, सबके बारे में बातें करूंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो जिन महिलाओं को मीठा खाने की बहुत ज़्यादा इच्छाएं करती हैं गर्भावस्था काल में, तो किन महिलाओं के लिए ये नॉर्मल होता है और किन महिलाओं के लिए इसे रोकने की ज़रूरत है। सबसे पहले अगर ये आपकी हेल्दी pregnancy है, अगर pregnancy में किसी तरह की कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, कोई दिक्कतें नहीं हैं, ना ही किसी जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा है, यानी कि अगर आपके पेरेंट में या फिर आपकी फैमिली में कुछ ऐसी हिस्ट्री हो डायबिटीज़ की, या फिर अगर आप डायबिटीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा प्रोन हैं, तो ऐसे केस में आपको मीठापन को थोड़ा सा कंट्रोल ज़रूर करना चाहिए। लेकिन अगर मैं अर्ली pregnancy की बात करूं, जब अगर आपकी pregnancy कंसीव होती है, यानी कि जब आपका अंडा फर्टिलाइज होकर जाइगोट का रूप लेता है और यूट्रस की वॉल पे जब चिपकता है, तो चिपकने के बाद से आपकी pregnancy के हार्मोन काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हैं। तो pregnancy के हार्मोन जैसे जैसे तेज़ी से बढ़ते हैं, आपकी Craving में भी काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आता है, आपके जो पूरे सिम्टम में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आता है जो कि आपका शरीर आपको शो करता है। तो ऐसे केस में आपको मीठा खाने की काफ़ी ज़्यादा Craving हो सकती है। अब होता तो होता ऐसा क्यों है, क्योंकि ये जो जाइगोट जो बन रहा होता है उसे बनने के लिए आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो आपकी पूरी एनर्जी होती है उस बेबी को बनाने के लिए जुट जाती है, इसीलिए आप थका हुआ फील करते हैं। तो ऐसे केस में आपको मीठा खाने की रुचि होगी, क्योंकि ग्लूकोज की जो मात्रा है वो आपके शिशु को बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। इस समय आपको अंदर से आपके शरीर को ज़रूरत पड़ती है कि एक्स्ट्रा ग्लूकोज आप ऊपर से लीजिए। तो अगर आपको मीठा खाने की इच्छा कर रही है तो ये भी एक नॉर्मल होता है, क्योंकि अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात की जाए तो डॉक्टर्स भी आपको ग्लूकोज जो होते हैं या फिर ग्लूकॉन डी होती हैं उसका आपको यूज़ करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि आपके फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको एक्स्ट्रा ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि जनरल वे में, जनरल लाइफ में कोई भी इतना ज़्यादा शुगर इंटेक नहीं करता है। आपने बहुत सारे वीडियोज़ आपने अवेयरनेस के देखे हैं जिसमें शुगर को कंट्रोल करने की बातें कही गई हैं, तो बहुत सारे लोग शुगर का इंटेक नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपकी अर्ली pregnancy है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, तो अगर आप एक्स्ट्रा शुगर लेते भी हैं, ग्लूकॉन डी का सहारा लेते भी हैं, तो ये बिल्कुल सेफ है। रही बात किन महिलाओं को नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, उन महिलाओं को जिनको जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा है, यानी कि जेस्टेशनल डायबिटीज़ होने का उनको आशंका है या पहले से वो डायबिटिक हैं, तो आपको पता है कि डायबिटीज़ जो होती है वो एक धीमा जहर होता है। तो ये धीमा जहर ज़्यादा ना फैल जाए, आपको डायबिटिक आप बहुत ज़्यादा हैं और गर्भावस्था के काल पे अगर ये डायबिटीज़ ज़्यादा होने लगता है तो इसे हम लोग जेस्टेशनल डायबिटीज़ कहते हैं। तो ऐसे केस में जो डॉक्टर्स होती हैं, जो गायनी होती हैं, इन महिलाओं को उनके जो शुगर के कंट्रोल में मतलब जो इंटेक होती हैं उनको कंट्रोल करने के लिए कहती हैं। और बहुत सारी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिनकी जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, उनको तो फ्रूट्स को भी मतलब अवॉइड करने के लिए बोला जाता है। अब आप बोलोगे कि ये कौन सी बातें मैंने बोल दी, जी ये दुनिया ऊपर वाली बातें नहीं हैं, क्योंकि बहुत सारी जो ऐसी लेडीज़ होती हैं जिनको हाई अगर जेस्टेशनल डायबिटीज़ है उनको फ्रूट के भी अंदर जो शुगर होता है उनको भी अवॉइड करने के लिए बोला जाता है। लेकिन अगर आपकी हेल्दी pregnancy है तो आप मज़े से फ्रूट भी खा सकते हैं, ग्लूकॉन डी भी पी सकते हैं। लेकिन ग्लूकॉन डी की अगर मात्रा की अगर बात की जाए तो आपको सिर्फ दिन भर में 1 से 2 ग्लास ही ग्लूकॉन डी का सेवन करना चाहिए, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो आपको लिमिटेड अगर मात्रा में अगर आप लेते हैं तो ये आपकी pregnancy के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। मीठा खाइए। अब रही बात कि इसे जेंडर से कैसे जोड़ते हैं, बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है कि अगर गर्भ में लड़की पल रही होती है तो इससे मीठापन को अगर जैसे कि अगर आपके गर्भ में लड़की पल रही होती है तो आपको मीठा खाने की इच्छा ज़्यादा करती है, जबकि इसमें पूरी सच्चाई ऐसी नहीं होती है। ऑब्वियस सी बात है कि जाइगोट अगर कोई भी जेंडर का होगा, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उसको उतनी एनर्जी चाहिए होती है उसको ग्रो करने के लिए, उसकी अच्छी डेवलपमेंट के लिए, इसीलिए ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए इसका जेंडर से कोई भी कनेक्शन नहीं है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और साथ ही साथ अगर आप जानना चाहते हैं कि pregnancy में ग्लूकॉन डी का सेवन करना कितना ज़्यादा सेफ है या कितना ज़्यादा खतरनाक है, डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो इस वीडियो को क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World Care.